संयुक्त राष्ट्र में भारत की नई राजदूत कौन बनी है? आइए देखते हैं। वरिष्ठ राजनयिक रुचिरा कंबोज को 21 मई 2022 को न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र में भारत का अस्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किया गया है। वे संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन में भारतीय राजदूत TS Tirumurti का स्थान लेंगी। बता दें, विदेश मंत्रालय ने एक संक्षिप्त बयान में कहा कि रुचिरा कंबोज के शीघ्र ही अपना कार्यभार संभालने की आशा है। वर्तमान समय में रुचिरा कंबोज Bhutan में भारत की राजदूत की जिम्मेदारी निभा रही हैं। वे इससे पहले दक्षिण अफ्रीका में भारत की उच्चायुक्त और यूनेस्को में भारत की राजदूत अस्थायी प्रतिनिधि के तौर पर काम कर चुकी हैं। संयुक्त राष्ट्र में भारत में संयुक्त राष्ट्र में भारत के मौजूदा राजदूत TS Tirumurti का विस्तारित कार्यकाल बहुत जल्द ही खत्म होने को है। रुचिरा कंबोज कौन है? वे Bhutan में भारत की पहली महिला राजदूत हैं। रुचिरा कंबोज भारतीय विदेश सेवा आईएफएस की उन्नीस सौ सतासी बैच की अफसर रही हैं। बता दें, रुचिरा कंबोज के करियर की शुरुआत फ्रांस में थर्ड सेक्रेटरी के तौर पर हुई थी। उन्होंने इस दौरान फ्रेंच भाषा सीख ली तथा जल्द फ्रांस स्थित भारतीय दूतावास में सेकेंड सेकेंडरी का पद संभाला। उन्होंने इसके बाद विदेश मंत्रालय में अंडर सेक्रेटरी रहते हुए पश्चिम यूरोप डिवीजन का कामकाज देखा। वे इसके बाद फर्स्ट सेक्रेटरी इकोनॉमी और कमर्शियल बनकर मॉरिशस पहुंची। वे इसके बाद विदेश मंत्रालय के कई महत्वपूर्ण पदों पर रही हैं। बता दें, रुचिरा कंबोज उन्नीस सौ सतासी सिविल सेवा बैच की टॉपर रही हैं। Bhutan में राजदूत बनने से पहले वे दक्षिण अफ्रीका में भारत की उच्चायुक्त, यूनेस्को में भारत की राजदूत अस्थायी प्रतिनिधि के रूप में काम कर चुकी हैं। Bhutan में रुचिरा भारत की पहला पहली महिला राजदूत हैं। रुचिरा वर्ष 2002 से 2005 तक संयुक्त राष्ट्र में भारत के अस्थायी मिशन में परामर्शदाता के रूप में काम कर चुकी है। उन्होंने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद सुधार, संयुक्त राष्ट्र शांति स्थापना, मध्य पूर्व संकट आदि सहित कई राजनीतिक विषयों पर काम किया था। Thank you friend, अच्छा लगता है लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, साथ में बेल आइकन का बटन दबाना नहीं भूलें।